नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 10 हिंदी की वर्कशीट नंबर 14 यानी कि कार्यपत्रक संख्या 14 को। यह आपकी 6 अगस्त 2021 की वर्कशीट रहेगी और आज की वर्कशीट भी काफ़ी आसान, इजी, इंटरेस्टिंग रहने वाली है, जिसमें हम एक बार फिर से अपठित पद्यांश का अभ्यास करेंगे। अपठित मतलब जो हमने पहले नहीं पढ़ा है और जो हमारे पाठ्यक्रम, विषय वस्तु, हमारे सिलेबस का हिस्सा नहीं है। पद्यांश मतलब कविता का अंश दिया गया है। आज का जो कविता का अंश है वो मातृभूमि देशभक्ति पर आधारित है। देशभक्ति क्या होती है? देश के प्रति जो प्रेम है, प्यार है, लगाव है, समर्पण है, उसे हम देशभक्ति बोलते हैं। जब स्कूल में सुबह राष्ट्रगान होता है उस वक्त जो हमारे मन में भाव होते हैं वो देशभक्ति है। जब हम तिरंगे को देखते हैं, जो हम महसूस करते हैं तिरंगे को देखने के बाद, वो देशभक्ति है। जब हम भारत पाकिस्तान का मैच देख रहे होते हैं उस वक्त हम भूल जाते हैं कि ये प्लेयर किस भाषा को बोलने वाला है, देश के किस कोने से, किस संस्कृति का है। हम सिर्फ एक भारतीय होते हैं, वो भी देशभक्ति है। सबसे पहले हमें इस कविता के भाव को समझना है, फिर इस पर आधारित कुछ आसान से प्रश्न दिए गए हैं जिनको हमें हल करना है। तो चलिए पढ़ते हैं और समझते हैं इस कविता के अंश को। यहाँ पर शुरुआत होती है कविता की, मन समर्पित तन समर्पित और यह जीवन समर्पित। मन समर्पित तन समर्पित यह जीवन समर्पित, चाहता हूं देश की धरती तुझे कुछ और भी दूं। यहाँ पे कवि कहता है कि देश की धरती के लिए, मातृभूमि के लिए मेरा तन, मेरा मन समर्पित है, ये जीवन भी समर्पित है और मैं चाहता हूं, इतने से ही बात नहीं बनी, मैं चाहता हूं कि तुझे कुछ और भी समर्पित कर दूं। मां तुम्हारा ऋण बहुत है, मैं अकिंचन, किंतु इतना करा फिर भी निवेदन, थाल में लाऊं सजाकर भाल में जब भी, कर दया स्वीकार कर लेना यह समर्पण। कि माँ, धरती माँ, मातृभूमि, मैं तुम्हारा ऋणी हूँ, तुम्हारे ऋण के नीचे, तुम्हारे कर्ज के नीचे दबा हुआ हूँ। अगर मैं लौटाना चाहूँ इस कर्ज को तो मैं लौटा नहीं सकता, क्योंकि तुम्हारी ही गोद में मैं तुम्हारा ही अन्न खा करके मैं बड़ा हुआ हूँ। यहीं पे मैंने घुटनों के बल रेंगना शुरू किया था, यहीं पे मैं दौड़ना सीखा हूँ। तुम्हारे जो एहसान है, तुम्हारा जो ऋण है, कर्ज है, हालांकि मैं उसको चुका नहीं सकता, इसलिए मैं खुद को अकिंचन, अकिंचन होता है दीन, बहुत गरीब मानता हूँ, क्योंकि आपके एहसानों को चुकाया नहीं जा सकता मेरे से। लेकिन फिर भी मैं आपसे एक प्रार्थना कर रहा हूँ, एक निवेदन कर रहा हूँ कि अगर मैं थाल में सजा करके भाल, भाल मतलब मस्तक, सिर लेकर के आऊं तो उसको स्वीकार कर लेना, ये मेरी एक भेंट हो गई। समर्पण मतलब भेंट हो गई। यानी यहाँ पर कवि बात कर रहा है कि अगर आवश्यकता हुई तो मैं अपना जीवन का बलिदान देने के लिए भी तैयार हूं, क्योंकि बहुत सारे एहसान है इस मातृभूमि के हम सब के ऊपर।
गान अर्पित, प्राण अर्पित, रक्त का कण कण समर्पित, कि मैं अपना गान, अपना प्राण, अपने रक्त की एक एक बूंद है वो आपको भेंट करना चाहता हूँ, आपको समर्पित करना चाहता हूँ। चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दूँ, लेकिन ये भी काफ़ी कम रहेगा। जो एहसान है, जो कर्ज है, उसके आगे ये भी काफ़ी कम है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुझे इन सब के अलावा कुछ और भी दूँ, यानी कि कवि मातृभूमि को इन सब के अलावा कुछ और भी देना चाहता है। मांझ दो तलवार को लाओ न देरी, मांझ दो तलवार को, यानी तलवार को चमका दो, तैयार कर दो, देरी मत कीजिए, बाँध दो कसकर कमर पर ढाल मेरी, और मेरी कमर पर एक ढाल बाँध दीजिए, भाल पर मल दो चरण की धूल थोड़ी, और इस मातृभूमि की जो मिट्टी है उसका एक तिलक कर दीजिए, शीश पर आशीष की छाया घनेरी, और शीश पर सर पर आशीर्वाद है, वो एक आशीर्वाद दे दीजिए। मैं इस देश के लिए लड़ने के लिए, बलिदान देने के लिए तैयार होना चाहता हूँ, क्योंकि इस देश, इस मातृभूमि ने मेरे लिए बहुत कुछ किया है। अब बारी मेरी है कि मैं भी इस देश के लिए कुछ कर जाऊँ। सोपन अर्पित प्रश्न अर्पित, आयु का क्षण क्षण समर्पित, कि मेरे जितने भी सपने हैं, मेरे जितने भी लक्ष्य हैं, वो सभी मैं इस देश के लिए अर्पित करना चाहता हूँ। जितने भी मेरे प्रश्न हैं, संदेह हैं, जितना भी मेरा ज्ञान है, वो सब कुछ मैं इस मातृभूमि के लिए अर्पित करना चाहता हूँ। मेरी आयु का, मेरी उम्र का, मेरे जीवन का हर पल, हर क्षण वो देश के लिए समर्पित है। चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दूँ, लेकिन ये सब कुछ भी कम है। मैं चाहता हूँ कि तुझे हे मातृभूमि कुछ और भी समर्पित करूँ, ताकि जो एहसान है, जो कर्ज है, उसको कुछ हद तक मैं चुकाने की कोशिश कर पाऊँ। तो ये थी हमारी कविता जो वीरस में लिखी गई है। ओके, वीरस मतलब जो उत्साह की बात करता है। ओके, और इस कविता के द्वारा कवि ये संदेश देना चाहता कि हमें देश के लिए तन मन धन से तैयार रहना चाहिए, अगर आवश्यकता हो तो बलिदान देने से भी पीछे नहीं हटना चाहिए। अब हम इस पर आधारित कुछ आसान से प्रश्नों को हल करेंगे। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से हमारे प्रश्न रहेंगे। तो इसमें पाँच प्रश्न दिए गए, इसके अलावा यहाँ पर हमें तीन एक्टिविटीज भी दी गई, यानी कि फाइव प्लस थ्री, यानी कि टोटल हमारे एट क्वेश्चंस रहेंगे। पहला जो हमारा प्रश्न दिया गया, प्रस्तुत काव्यांश में कवि ने स्वदेश को क्या-क्या समर्पित कर चुका है, यानी कि प्रस्तुत जो काव्यांश है उसमें कवि स्वदेश को क्या-क्या दे चुका है यह हमें बताना है। इसके उपरांत भी वह क्या चाहता है और ये सब कुछ देने के बाद भी वो क्या चाह रहा है। तो कवि मातृभूमि के लिए तन मन और प्राण, यानी कि तन मन धन है, सब कुछ समर्पित कर चुका है। वह अपने मस्तक, गीत, रक्त का एक एक कण भी अपनी देश की धरती के लिए अर्पित कर देना चाहता है। उसके मन में उठने वाली जितनी भी कल्पनाएँ हैं, प्रश्न है, संपूर्ण जो उसकी आयु है, उम्र है, वो भी मातृभूमि के लिए वो अर्पित करना चाहता है। ओके, तो यहाँ पे दोनों चीजें बता दी कि क्या कर चुका है, तन मन धन वो अर्पित कर चुका है। इसके अलावा अपने जो मस्तक है, अपनी जो कल्पनाएँ हैं, अपनी जो आयु है, जीवन का हर पल है, वो भी देश के लिए समर्पित करना चाहता है। क्लियर? उसके बाद दूसरे प्रश्न की बात करेंगे। दूसरा जो प्रश्न दिया गया कि कवि थाल में क्या रखकर मातृभूमि को भेंट देना चाहता और क्यों? ओके, तो कवि थाल में रखकर मस्तक यानी कि सिर है वो मातृभूमि को समर्पित करना चाहता है। क्यों? क्योंकि कवि के अनुसार मातृ जो कवि है वो मातृभूमि के ऋण से दबा हुआ है, वो इस ऋण को चुकाना चाहता है, इसलिए वो देश के लिए अपने जीवन का बलिदान देने के लिए भी तैयार है, तत्पर है। उसके बाद तीसरा प्रश्न दिया गया, हमारा तीसरा प्रश्न रहेगा, कवि मातृभूमि से क्या प्रार्थना कर रहा है? ओके, तो कवि यह प्रार्थना कर रहा है कि जब भी वह अपने मस्तक को थाल में सजाकर लेकर आए तो उसके इस समर्पण को मातृभूमि स्वीकार कर ले, यानी कि जब भी वो बलिदान देने के लिए तत्पर हो, तैयार हो, तो मातृभूमि से प्रार्थना की जा रही है कि वो उस बलिदान को स्वीकार कर ले। उसके बाद चौथा जो हमारा प्रश्न दिया गया, ये भी काफ़ी आसान है कि प्रस्तुत कविता में प्रयुक्त रस और उसका स्थायी भाव हमें लिखना है। जो प्रयुक्त रस है वो वीर रस है यहाँ पर, और वीर रस का स्थायी भाव उत्साह होता है। यही कविता भी उत्साह का संचार करती है, हमारे मन में देशभक्ति की भावना को जागृत करती है। उसके बाद पांचवां प्रश्न दिया गया, पांचवां प्रश्न देखिए कि प्रस्तुत कविता का उचित शीर्षक लिखिए, तो इसका उचित शीर्षक हो सकता है समर्पण। ओके, समर्पण, मातृभूमि, देशभक्ति, ये भी इसके शीर्षक हो सकते हैं। छठा जो प्रश्न दिया गया, एक गतिविधि है कि सब कुछ समर्पण के बाद भी कवि मातृभूमि को कुछ और देना चाहता है, इसकी कल्पना करके एक अनुच्छेद लिखिए। ठीक, यानी कि कवि है वो मातृभूमि को सब कुछ समर्पण कर दिया है, उसके बाद भी वो कुछ और देना चाहता है, तो हमें इस कविता का भाव लिखना है, मुख्य भाव कि वो क्या देना चाहता है, क्यों देना चाहता है। ओके, तो कविता में कवि है वो मातृभूमि पर अपना सारा जीवन न्यौछावर कर देना चाहता है। कवि के अनुसार हमें तन, मन, धन और जीवन से अपने देश की सेवा करनी चाहिए। हमें मातृभूमि के प्रति सच्चे मन से श्रद्धा और भक्ति रखनी चाहिए। मातृभूमि पर हमने जन्म लिया है, इसी पर खेलकर हम बड़े हुए हैं, यही हमारे प्यारे देश की धरती है और इसी धरती पर हमारे पूर्वज हैं और इसी पर हमारा भविष्य टिका हुआ है। इसलिए हमें इसके ऋण से हम कभी भी मुक्त नहीं हो सकते, इसलिए हमें हमेशा बलिदान देने के लिए, देश के लिए, मातृभूमि के लिए कुछ भी करने के लिए तत्पर तैयार रहना चाहिए। ओके, तो ये यहाँ पर कल्पना हमें लिखनी है, यानी कि कवि क्या करना चाहता है और क्यों करना चाहता है, तो इसका हमें सार लिखना है। उसके बाद हमारा सातवां प्रश्न दिया गया। सातवां प्रश्न है, कुछ कठिन शब्द दिए गए, उन कठिन शब्दों के हमें अर्थ लिखने हैं। ओके, तो इसमें पहला जो शब्द है समर्पित। समर्पित का अर्थ होता है भेंट किया हुआ या भेंट करना। अकिंचन का अर्थ होता है बहुत करीब।
दीन, दरिद्र। ऋण का अर्थ होता है कर्ज, एहसान। आशीष का अर्थ होता है आशीर्वाद, शीश, सिर। घनेरी का अर्थ होता है बहुत अधिक। ओके, तो ये था हमारा सेवंथ प्रश्न। उसके बाद एट्थ क्वेश्चन की बात करेंगे। एट्थ जो हमारा प्रश्न है, कुछ विलोम शब्द हैं, ठीक, यानी कि कुछ शब्द दिए गए उनके हमें विलोम शब्द लिखने हैं। तो निवेदन का विलोम होगा आदेश, समर्पण का विलोम होगा विरोध करना, आशीष का विलोम होगा अभिशाप, दया का विलोम होगा निर्दयता, और धरती का जो विलोम शब्द होगा वो होगा गगन या आसमान। तो ये थी आपकी आज की एक और आसान वर्कशीट। आई होप सब कुछ अच्छे समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।